Hello guys, welcome back to our channel CSE concepts with Parinita. So guys, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, gtu की तरफ से वापस नया सर्कुलर आया है। अभी अभी ही थोड़ी देर पहले ये ऑफिशियल सर्कुलर आया है, आप डेट देख सकते हैं। और ये सर्कुलर किसके बारे में है, आपके अभी जो WINTER 2020 Examinations होने वाले हैं उसके बारे में। सो गाइज, जैसे कि आप लोगों को पता है, ऑलरेडी gtu का सर्कुलर आ चुका है that first जनवरी 2021 से आप लोगों के रिटन एग्जामिनेशन चालू होंगे जो ऑफलाइन मोड में और डिस्क्रिप्टिव मोड में होगा। आ, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को अभी भी होप थी कि नहीं, शायद कुछ, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स रिक्वेस्ट कर रहे थे, gtu को बहुत सारे ईमेल्स भी लिखे गए थे, इसीलिए अभी भी ये बहुत सारे स्टूडेंट्स की उम्मीद थी कि शायद gtu अपना डिसीजन चेंज करे और एग्ज़ाम ऑनलाइन लिया जाए, because अभी बहुत सारे डिस्प्यूट्स चल रहे हैं। मोस्टली सारे स्टूडेंट्स यही चाहते हैं कि एग्ज़ाम्स ऑनलाइन मोड में लिया जाए। But let me tell you, आज जो सर्कुलर आया है gtu का, उसकी तरफ से ये उसके बाद ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि GTU is very firm about their decision और एग्ज़ाम्स वो लोग ऑफलाइन ही लेने वाले हैं। क्योंकि ये वाले सर्कुलर में क्या है, उन्होंने गाइडलाइंस पूरी दे दी है gtu की तरफ से, that guidelines for exam centre and students for WINTER 2020 university theory examination. तो क्या लिखा है यहाँ पे कि जनवरी में जो थियरी एग्जामिनेशन होगी आपकी ऑफलाइन मोड में, उसमें कौन से कौन सी गाइडलाइंस फॉलो करना पड़ेगा एग्जाम सेंटर में और स्टूडेंट्स को, उसके बारे में यहाँ पे लिस्ट दे दिया है। सो गाइज, ये लिस्ट या फिर ये सर्कुलर का इन्फॉर्मेशन आपके पास होना या ये पूरा लिस्ट आपको पता होना इसलिए ज़रूरी है because this is very important, क्योंकि हम सबको पता है अभी कोविड की सिचुएशन कैसी चल रही है। तो ऐसे में ऑफलाइन एग्ज़ाम लेना इज़ ऑलरेडी वेरी रिस्की, और अगर ऑफलाइन एग्ज़ाम लिया जा रहा है उसके बाद ये वाले जो गाइडलाइंस है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, because अगर ऑफलाइन एग्ज़ाम लिया जा रहा है और ये गाइडलाइंस फॉलो नहीं किया जा रहा तो आप स्टूडेंट्स लोग स्ट्रिक्टली इसके बारे में कंप्लेन कर सकते हैं या आगे जो भी हायर अथॉरिटीज़ है उनको इन्फॉर्म कर सकते हैं, right. So you should ensure that ये जो भी इतने सारे पॉइंट्स यहाँ पे दिए हैं, ये हर एक पॉइंट आपका जो भी एग्जामिनेशन सेंटर है वहाँ पे फॉलो किया जाए, because कंपलसरीली उनको फॉलो करना ही पड़ेगा। Because अगर वो लोग ये चीज़ फॉलो नहीं कर रहे हैं तो इतने सारे स्टूडेंट्स के लिए ये बहुत बड़ा रिस्क क्रिएट हो सकता है। सो गाइस, देख लेते हैं ये जो सर्कुलर है gtu का, उसमें उन्होंने क्या क्या बोला है और कौन से कौन से गाइडलाइंस फॉलो करने हैं। तो बहुत बेसिक गाइडलाइंस है, बट आपको ये सब के बारे में इंफॉर्मेशन होना बहुत ही ज़रूरी है। तो देखिए क्या क्या लिखा है। सबसे पहले तो यही लिखा है कि instructions, guidelines and orders issued by central and state government concerning the safety and health should be abided. तो सेंट्रल गवर्नमेंट और state government, Gujarat state government की तरफ से कोविड के रिलेटेड जो भी गाइडलाइंस या इंस्ट्रक्शंस दिया गया है अभी तक, ये सब कुछ उनको फॉलो करना पड़ेगा। जो भी एग्जामिनेशन सेंटर होगा आपका, आपके घर के आसपास, मोस्ट प्रॉब्ली आसपास ही दिया होगा, तो वो एग्जामिनेशन सेंटर में ये सारे गाइडलाइंस फॉलो होने चाहिए।
मास्क सारे स्टूडेंट्स, टीचर्स, फैकल्टी सबने पहने हुए होने चाहिए। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना पड़ेगा। सैनिटाइजेशन, प्रॉपर सैनिटाइजेशन करना होगा एग्जाम सेंटर पे, ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी है। फिर जैसे ही कोई भी स्टूडेंट एंटर होगा तब प्रॉपर थर्मल स्क्रीनिंग होनी चाहिए। जैसे आपको पता है थर्मल स्क्रीनिंग क्या है, आपका टेम्परेचर चेक किया जाता है। अगर कोई भी स्टूडेंट का टेम्परेचर ज़्यादा है या उनको कोविड के चांसेस है, रिस्क है, तो उनको तब एंटर होने नहीं दिया जाता। तो यहाँ पे वही लिखा है, सारे एग्जामिनेशन सेंटर में प्रॉपर थर्मल स्क्रीनिंग होनी चाहिए, सबने फेस मास्क पहना हुआ होना चाहिए, हाथ सबका सैनिटाइजेशन, सैनिटाइज करने के बाद ही अंदर एंटर होने चाहिए। फिर यहाँ पे क्या लिखा है कि आम, कोई भी इनमें से कोई भी चीज़ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होनी चाहिए और strictly sanitizer, face mask, hand gloves, ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स दोनों जगह पे। और जो भी क्लासरूम, जो भी आपका एग्जामिनेशन सेंटर है, वहाँ पे आप जब एग्जामिनेशन सेंटर में घुस रहे हो वहाँ पे गेट पे भी ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। प्लस यहाँ पे लिख ही दिया है कि जो भी एवरी क्लासरूम है, जैसे आपको पता होगा हर एक एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर अगेन पाँच दस अलग अलग क्लासरूम्स होते हैं जहाँ पे एग्जाम्स चलते हैं। तो यहाँ पे वही लिखा है कि हर एक क्लासरूम के बाहर भी सैनिटाइज़र होना चाहिए, सैनिटाइज़र का बॉटल वहाँ पे भी प्रेजेंट होना चाहिए, राइट। तो हर एक आपके जो कॉलेज है या जो सेंटर है वहाँ उसके गेट पे भी प्रेजेंट होना चाहिए और हर एक क्लासरूम के बाहर भी सैनिटाइजेशन प्रॉपर अवेलेबल होना चाहिए, सैनिटाइज़र का बॉटल अवेलेबल होना चाहिए। सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पे ये चीज़ बोली है कि एक घंटे पहले ही आपको एग्जामिनेशन सेंटर में पहुँच जाना है और एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो सारे स्टूडेंट्स को एक घंटे पहले से ही अंदर जाने देंगे लाइन बाय लाइन, बिकॉज अगर एग्जाम के दस पंद्रह मिनट पहले ही गेट खोलते हैं तो सारे स्टूडेंट्स की वहाँ पे भीड़ होने की संभावना है, इसीलिए वहाँ पे क्राउड ना हो, भीड़ ना हो, इसीलिए एक घंटे पहले से सारे स्टूडेंट्स लाइन में प्रॉपर सोशल डिस्टेंसिंग रख के अंदर जाएंगे। तो इसीलिए मेक श्योर कि जो भी आपका एग्जामिनेशन सेंटर है वहाँ पे आप एक डेढ़ घंटे पहले ही पहुँच जाए। फिर जो भी आप लोगों के बैठने का वहाँ पे अरेंजमेंट होगा, सीटिंग अरेंजमेंट होगा, वो ध्यान रखा जाएगा कि हर एक स्टूडेंट एटलीस्ट दो मीटर दूर दूर बैठे। एक ब्लॉक में ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टीन स्टूडेंट्स ही एलोकेट किया जाएगा, पंद्रह स्टूडेंट्स या उससे भी कम। कहीं पे भी पंद्रह स्टूडेंट्स से ज़्यादा स्टूडेंट्स एक ब्लॉक में नहीं होने चाहिए, ये चीज़ यहाँ पे क्लियरली बोल दी गई है। एग्ज़ाम सेंटर पे आपको जो भी इंस्ट्रक्शंस दिया जाए कोविड के रिलेटेड वो सब आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। आप सारे स्टूडेंट्स वहाँ पे पहुँचे उसके पहले जितने भी बेंचेस है, डेस्क है, चेयर्स है, वो सबको प्रॉपरली सैनिटाइजेशन, उन सबका प्रॉपर सैनिटाइजेशन ऑलरेडी किया हुआ होगा स्टूडेंट्स पहुँचे उसके पहले। तो ये एग्जामिनेशन सेंटर को ध्यान रख, ध्यान में रखना है।
उसके अलावा जो भी अलग अलग एग्ज़ाम के सेशन है, फॉर एग्जांपल सुबह एक सेशन होगा, सुबह तीन घंटे की, दो घंटे की अलग एग्ज़ाम होगी, शाम को दो घंटे की अलग एग्ज़ाम होगी, तो ये अलग अलग जो सेशन ऑफ एग्जामिनेशन है उसके बीच का जो टाइम होगा उसमें भी अगेन सारे बेंचेस को, बिकॉज वहाँ पे ही दूसरे स्टूडेंट वापस आके बैठेंगे, तो इसीलिए उसके बीच ये बोला गया है कि एग्जामिनेशन सेंटर को पूरी बिल्डिंग, बेंचेस सब कुछ वापस सैनिटाइज सैनिटाइज करना होगा। और जो भी ऐसे, क्योंकि हम सबको पता है एग्जामिनेशन सेंटर में स्टूडेंट्स तो जाते ही हैं, प्लस बहुत सारे स्टाफ मेंबर्स, फैकल्टी मेंबर्स भी जाते हैं, तो यहाँ पे क्लियरली ऐसा बोल दिया है कि जो भी फैकल्टी, अगर वो लोग ऐसी जगह पे रहते हैं जो कंटेनमेंट जोन है, उनको स्ट्रिक्टली वहाँ पे अलाउ नहीं किया जाएगा। कोई भी ऐसे फैकल्टीज जो कंटेनमेंट जोन में रहते हैं वो लोग एग्जामिनेशन सेंटर पर नहीं जाएंगे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे बोला गया है। और जैसे मैंने बताया कि स्क्रीनिंग तो होगी ही, थर्मल स्क्रीनिंग। अगर वहाँ पे ऐसा लगता है कि कोई भी स्टूडेंट को या फैकल्टी मेंबर्स को किसी को भी फीवर है या किसी का भी टेम्परेचर हाई है, उनको एंटर नहीं होने दिया जाएगा, बिकॉज अगर बाई चांस वो अफेक्टेड है तो वो अंदर जाके दूसरे स्टूडेंट्स को अफेक्ट ना करे, इसीलिए प्रॉपर थर्मल स्क्रीनिंग होगी और जिनका टेम्परेचर कम है या लिमिट के अंदर है वो लोग ही एंटर हो पाएंगे। फिर सबको कंपलसरी मास्क पहनना है, आ, सारे फ्लोर्स, दीवार, दरवाज़ा, खिड़की सब कुछ पहले से सैनिटाइज़ किया हुआ होगा, प्रॉपरली क्लीन होगा, वॉशरूम्स तक सब कुछ क्लीन होंगे। जो भी आप एग्जामिनेशन सेंटर पे जा रहे हो, अगर वो वहाँ पे सीढ़ियाँ है तो सीढ़ियाँ, लिफ्ट के बटन, डोर, डोर हैंडल, हर एक चीज़ प्रॉपरली डिसइनफेक्ट की हुई होनी चाहिए। एग्जाम सेंटर को ये चीज़ ध्यान में रखना है। अगर एग्जामिनेशन सेंटर में व्हील चेयर्स है स्पेशली एबल्ड स्टूडेंट्स के लिए, तो वो व्हील चेयर्स जो है वो भी प्रॉपरली पहले से डिसइनफेक्ट किया हुआ होना चाहिए। आ, हर जगह हाइजीन का ध्यान रखना चाहिए और हर एक जगह में मतलब प्रॉपर स्टूडेंट्स जो एग्जामिनेशन सेंटर होगा वहाँ पे स्टूडेंट्स को प्रॉपर जो भी साइन पोस्टर्स वो सारी चीज़ें अवेलेबल हो जहाँ पे स्टूडेंट्स को इन्फॉर्मेशन दिया जाए कि उनको सोशल डिस्टेंसिंग और कौन सी कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है, तो वो प्रॉपर उनके पास इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। फिर ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि हर एक स्टूडेंट, फैकल्टी मेंबर्स जो भी एग्जामिनेशन सेंटर में जाएगा वो सबके मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप होना कंपलसरी है, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सारे स्टूडेंट स्पेशली वहाँ पर जाके आपका टाइम वेस्ट ना हो, इसीलिए आप लोग वहाँ पहुँचने के पहले आप घर से ही अपने मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए, फिर ही जाइए, बिकॉज वहाँ पर चेक होगा। और कंपलसरी सारे स्टूडेंट, फैकल्टी सबके मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप होना कंपलसरी है। सारे एंट्री और एग्जिट गेट्स, ये बोला गया है कि एग्जामिनेशन सेंटर को सारे एंट्री गेट और एग्जिट गेट्स खुले रखने को, बिकॉज वहाँ पे अगर स्टूडेंट के आने के बाद वॉचमैन या कोई खोलेगा, फिर स्टूडेंट्स का भी उसी गेट में हाथ लगेगा तो उससे डिस लाइक इन्फेक्शन फैलने का डर ज़्यादा होता है, इसलिए पहले से ही गेट्स खुले रखे जाए, ये चीज़ यहाँ पे बोली गई है। क्राउड अवॉइड करना है क्योंकि कहीं पे भी भीड़ हो वहाँ पे रिस्क ज़्यादा होता है, इसलिए क्राउड अवॉइड करना है। स्टूडेंट्स जब एग्ज़ाम देने जा रहे हैं प्लस जब निकल रहे हैं तब कंटिन्यूसली ध्यान रखना है कि सोशल डिस्टेंसिंग हो रही हो और स्टूडेंट्स वन बाय वन जाए। फिर हैंड वॉश के लिए, टॉयलेट्स के लिए, वॉशरूम्स के लिए हर जगह पे प्रॉपर सोप्स, वाटर, वो सारी चीज़ें अवेलेबल होनी चाहिए ताकि किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो। जो रेस्ट रूम है वहाँ पे भी हर जगह पे लिक्विड हैंड वॉश अवेलेबल होना चाहिए, बिकॉज अगर वो सॉलिड सोप हम रखते हैं तो उससे भी इन्फेक्शन फैलने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है, इसलिए ये बोला गया है कि liquid water bottles, wash bottles available होने चाहिए जहाँ से एज वी ऑल नो कि वहाँ पे सबका टच नहीं होगा। फाइन, तो इसके लिए ये चीज़ भी बोली गई है कि हैंड वॉशिंग के लिए लिक्विड सोप अवेलेबल हो वॉशरूम, रेस्टरूम हर जगह पे। उसके अलावा ड्रिंकिंग वाटर, साफ ड्रिंकिंग वाटर अवेलेबल होना चाहिए एग्जामिनेशन सेंटर में ताकि स्टूडेंट्स को किसी तरह से कोई प्रॉब्लम ना हो। क्लीन डस्टबिन्स अवेलेबल होने चाहिए। जो भी अगर कोई व्हीकल है, कोई भी कॉलेज के थ्रू अगर व्हीकल दिया जा रहा है तो बस या जो भी व्हीकल है वो प्रॉपर उसको भी सैनिटाइज किया हुआ होना चाहिए। स्टूडेंट्स को अगर स्टूडेंट्स को ऐसा बोला जा रहा है कि अगर एग्जामिनेशन सेंटर ऐसी जगह पे है जो उन्होंने पहले नहीं देखा तो एग्जामिनेशन सेंटर एक दिन या दो दिन पहले जाके आप देख के आइए, ताकि उस दिन ऑलरेडी एक घंटे पहले पहुंचना है तो उस दिन सुबह अगर आपकी एग्जाम हो तो आपको ज़्यादा परेशानी ना हो। तो एक अगर आपने एग्जामिनेशन सेंटर अभी तक नहीं देखा तो एक दो दिन पहले जाके वो आप देख लीजिए। फिर स्टूडेंट्स को भी ऐसा वो वहाँ पे बोला गया है कि जनरली हमें पता है स्टूडेंट्स एग्ज़ाम देने जाते हैं तो उनको एक्स्ट्रा कुछ भी लेके एंटर नहीं होने दिया जाता, राइट, कि MOBILE उनके पास नहीं होना चाहिए ये वो। तो इसमें ये चीज़ क्लियरली बोली है कि भले और कुछ लेके जाने दे या ना लेके जाने दे, बट सैनिटाइज़र अलाउ करना है। मतलब अगर स्टूडेंट्स चाहे अपनी सेफ्टी के लिए वो अपने पॉकेट में अपने पास एक छोटा सा सैनिटाइज़र का जो बॉटल आता है, आपको पता है छोटे बॉटल्स आजकल आते हैं जो ईजिली हम कैरी कर सकते हैं, तो ऐसा एक छोटा सैनिटाइज़र का बॉटल आप आपके पास रख सकते हैं आपकी सेफ्टी के लिए, और वो आपको एग्जामिनेशन सेंटर में अंदर भी लेके जाना अलाउ होगा, आपको कोई मना नहीं करेगा, ठीक है। और यहाँ पे ऐसा बोल दिया है स्टिल कि वहाँ पे ड्रिंकिंग वाटर की फैसिलिटी आपके एग्जामिनेशन सेंटर पे भी होगा, बट स्टिल आपकी सेफ्टी के लिए आप आपका पीने का पानी खुद कैरी करें, खुद अपने घर से ले जाए तो वो आपके लिए भी अच्छा रहेगा और बाकी सबके लिए भी अच्छा रहेगा, ठीक है। तो आप आपका पानी का बॉटल, सैनिटाइज़र छोटा, ये सारी चीज़ें आप आपके पास ही रखिए ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। फिर वापस वही चीज़ बोली है कि वापस निकलते टाइम भी स्टूडेंट्स वन बाय वन बाहर निकलेंगे, सारे स्टूडेंट्स एक साथ नहीं निकलेंगे ताकि भीड़ ना हो, राइट। तो वन बाय वन निकलेंगे। उसके अलावा centre in charge duty should be performed by principal only except in case of avoidable. हाँ, तो यहाँ पे बस एक ये चीज़ बोली है कि जो भी यूनिवर्सिटी रिप्रेजेंटेटिव होंगे वो लोग एग्जामिनेशन सेंटर पे जाके चेक कर सकते हैं कि ये इतनी सारी जो भी गाइडलाइंस है ये सारी चीज़ों का ध्यान रखा गया है या नहीं रखा गया। मतलब हो सकता है लाइक I know कि मोस्टली एग्जामिनेशन सेंटर्स ध्यान रखेंगे ही, बट कुछ एग्जामिनेशन सेंटर हो सकता है कि उनको ऐसा लगे कि हम अंदर के साइड है, लाइक, हमारा लोकेशन ऐसा है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, चलो छोड़ो, लाइक होता है, because we all know right, ऐसी चीज़ें होती है। बट यहाँ पे ये क्लियरली बोल दिया है कि जो यूनिवर्सिटी रिप्रेजेंटेटिव होंगे वो हर एक एग्जामिनेशन सेंटर पे जाके चेक कर सकते हैं और जो भी एग्जामिनेशन सेंटर ने ये वाली चीज़ों का ध्यान नहीं रखा होगा उनके ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जा सकता है, बिकॉज ये जो चीज़ें हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है हर एक स्टूडेंट के लिए, इसलिए ये चीज़ों को बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ेगा एग्जामिनेशन सेंटर को भी और सारे स्टूडेंट्स और फैकल्टीज़ को भी अपने हिसाब से ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, बिकॉज एट द एंड वो उनकी खुद की सेफ्टी के बारे में, उनकी खुद की सेफ्टी के लिए ही ये सारी चीज़ें की जा रही है, right. So these are all the guidelines जो GTU की तरफ से आया है। मतलब आपका अभी जनवरी में जो है ऑफलाइन एग्जाम्स ही होंगे, that is for sure, that is confirmed. और आपके ऑफलाइन एग्जाम में आपको ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा for your own safety. Wish you all the best, thank you.